वर्गीकरण विज्ञान टैक्सोनॉमी जीव विज्ञान की वो शाखा है जो जीवों के समूहों का वर्गीकरण और नामकरण उनकी विशेषताओं कैरेक्टरिस्टिक्स के आधार पर करती है। कुछ लोगों के अनुसार वर्गीकरण विज्ञान दुनिया का सबसे पुराना वैज्ञानिक पेशा है और वनस्पति और पशुओं के वर्गीकरण के उदाहरण हमें प्राचीन भारतीय शास्त्रों जैसे कि श्रीमद् भागवत पुराण और अरस्तु, एरिस्टोटल जैसे यूनानी दार्शनिकों के लेखों में मिलते हैं। आधुनिक वर्गीकरण विज्ञान सभी जीवित चीज़ों का आयोजन पदानुक्रम हायरार्किकल समूहों में करता है। इस पदानुक्रम में सबसे ऊपर सभी बहुकोशीय जीवों को जगत किंगडम नामक समूहों में विभाजित किया जाता है, जैसे कि पादप जगत प्लांट किंगडम और जंतु जगत एनिमल किंगडम। जगत को फिर संघ फाइला और उपसंघ सब फाइला में विभाजित किया जाता है। उदाहरणतः वे सभी जंतु जिनमें रीढ़ की हड्डी वर्टिब्रल कॉलम विद्यमान है, कशेरुकी उपसंघ वर्टिब्रेट्स में आते हैं। कशेरुकी जंतुओं का पुनः विभाजन होता है वर्गों क्लासेस में, और कुछ जाने माने वर्ग हैं मत्स्य फिशेस, पक्षी बर्ड्स, उरग रेप्टाइल्स, स्तनधारी मैमल्स इत्यादि। इस वर्गीकरण के पदानुक्रम की सबसे निचली श्रेणी में है जाति स्पीशीज, जैसे कि बंदर, मगरमच्छ और बाघ। पहले वर्गीकरण एक अनुमानी विज्ञान ह्यूरिस्टिक साइंस था, जो केवल अवलोकन ऑब्जर्वेशंस पर आधारित था। वैज्ञानिक नमूनों सैंपल्स को देखते और अवलोकन के आधार पर उन्हें सूचीबद्ध क्लासिफाई कर देते। पर चार्ल्स डार्विन की अठारह में प्रकाशित प्रसिद्ध किताब on the origin of species ने वर्गीकरण को एक सैद्धांतिक और प्रयोग आधारित विज्ञान में परिवर्तित कर दिया। डार्विन ने हमारी विकास एवोल्यूशन की समझ में एक क्रांतिकारी परिवर्तन ला दिया, जब उन्होंने निर्भय हो यह प्रस्ताव रखा कि बदलते पर्यावरण के अनुकूल रहने के लिए प्रजातियाँ नए आनुवांशिक, शारीरिक या स्वभाव संबंधी लक्षण हेरिडिटरी फ़िज़िकल और बिहेवियरल ट्रेट्स विकसित कर नई प्रजातियों में बदल जाती हैं। तब से कई वैज्ञानिकों ने जीवाश्म रिकॉर्ड, फॉसिल रिकॉर्ड, पिछले 400 करोड़ सालों में भौगोलिक परिस्थितियों का अध्ययन और लाखों डीएनए नमूनों पर आधारित आनुवांशिक विश्लेषण, जेनेटिक एनालिसिस पर आधारित हमारी वर्तमान समझ को रचा है, जो बताती है कि पृथ्वी पर जैविक वस्तुओं का विकास प्राकृतिक चयन, नेचुरल सिलेक्शन की प्रतिक्रिया पर आधारित है। प्राकृतिक चयन, जो प्रजातीय विकास, एवोल्यूशन ऑफ़ स्पीशीज का रचयिता है, अनुगामी कारकों के संचयी प्रभाव के रूप में समझा जा सकता है।
प्रजनन की प्रक्रिया त्रुटिहीन नहीं है। कभी-कभी जब एक जीव अपनी संतान को जन्म देता है तो प्रजनन की प्रक्रिया के दौरान आनुवांशिक अनुक्रम जेनेटिक सीक्वेंसेस में छोटे अनियमित उत्परिवर्तन माइनर रैंडम म्यूटेशंस उत्पन्न हो जाते हैं। यही कारण है कि उस जीव की संतान को अपने अधिकतर गुण विरासत में माता-पिता से मिलते हैं, पर साथ ही उस संतान में कुछ भिन्न शारीरिक और स्वभाव संबंधी लक्षण भी नजर आते हैं। शारीरिक और स्वभाव संबंधी लक्षणों में मामूली मतभेद के कारण कभी-कभी संतान के जीवित रहने की संभावना में सकारात्मक या नकारात्मक असर पड़ सकता है। उदाहरणतः एक ठंडी जगह में अगर एक जीव की संतान की त्वचा के रोए थोड़े ज़्यादा घने हो जाते हैं तो उसकी जीवित रहने की संभावना बढ़ जाती है। एक जंतु कई बाह्य परिस्थितियों एक्सटर्नल कंडीशंस का सामना करता है जिन पर उसकी उत्तरजीविता निर्भर करती है, जैसे कि जलवायु, भोजन की उपलब्धता या हिंसक जानवर प्रेडेटर्स। यह बाह्य परिस्थितियां समय के साथ बदल जाती हैं जब नए हिंसक जानवर आ जाते हैं या भौगोलिक स्वरूप बदल जाता है। वे उत्परिवर्तन जो संतान को बदलती बाह्य परिस्थितियों में जीवित रहने में सहायक होते हैं, उनकी उस संतान के वंश में आगे प्रचारित होने की संभावना अधिक होती है और परिणाम स्वरूप अंततः एक नई प्रजाति विकसित हो जाती है। इसी तरह वे उत्परिवर्तन जो संतान के जीवित रहने की संभावना में नकारात्मक प्रभाव डालते हैं, वे जल्द ही लुप्त हो जाते हैं। एक नई प्रजाति का विकास चरणों में होता है। छोटे मगर सकारात्मक उत्परिवर्तन एक प्रजाति के कई सदस्यों में कई पीढ़ियों के ऊपर संचित हो हस्तांतरित होते हैं। प्राकृतिक चयन एक बहुत धीमी प्रक्रिया है जो केवल भूवैज्ञानिक समयमान जियोलॉजिकल टाइम स्केल यानी सैकड़ों, हजारों या लाखों वर्षों में प्रभावशाली सिद्ध होती है। पृथ्वी पर आज लगभग एक करोड़ प्रकार की भिन्न प्रजातियां जीवित हैं और जैविक वस्तुओं के सृजन के समय से आज तक शायद करोड़ों प्रजातियां पृथ्वी से विलुप्त हो चुकी हैं। भिन्न प्रकार की प्रजातियों की चौंका देने वाली संख्या के बावजूद प्राकृतिक चयन की संकल्पना निश्चित रूप से दर्शाती है कि पृथ्वी पर जैविक वस्तुओं के सृजन की शुरुआत हुई थी उन पहली प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं से बने जीवाणुओं से, और इन जैविक वस्तुओं को प्रसिद्ध ट्री ऑफ लाइफ में आयोजित किया गया है। यह ट्री ऑफ लाइफ की संगठन की विधि सभी मुख्य जीवों के समूहों और अधिकतर प्रजातियों की वंशावली को दर्शाता है जो अब तक पहचाने जा चुके हैं। पिछले प्रकरण पृथ्वी पर सरल जीवन का सृजन में हमने कहानी खत्म की थी प्रोकैरियोटिक एकल कोशिका जीवाणुओं सिंगल सेल बैक्टीरिया पर। उस प्रकरण में हमने देखा था कि सूक्ष्म जीवाणुओं माइक्रोब्स का पृथ्वी पर सृजन हुआ था लगभग 380 करोड़ वर्ष पूर्व और फिर विभिन्न प्रकार के जीवाणु उत्पन्न हुए, जैसे हरे साइनोबैक्टीरिया जो प्रकाश विश्लेषण की प्रतिक्रिया करने में सक्षम थे, प्रोटियोबैक्टीरिया इत्यादि।
फिर लगभग 200 करोड़ वर्ष पूर्व अधूरे कोशिका विभाजन, इनकम्प्लीट सेल डिवीजन और एक या एक से अधिक एकल कोशिका जीवाणुओं के सफल विलय, successful merging of one or more single cell bacteria की आकस्मिक प्रक्रिया के माध्यम से कुछ नई प्रकार की कोशिकाएँ उत्पन्न हुई। इन नई कोशिकाओं को Eukaryotic कोशिका कहते हैं। Eukaryotic कोशिकाओं में सम्मिलित प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं से अधिक आंतरिक कोशिकांग, इंटरनल ऑर्गेनल शामिल हैं। इसलिए ये कोशिकाएँ ज़्यादा जटिल हैं और ये कोशिकाएँ भिन्न प्रकार के विशेष कार्य जैसे पाचन या प्रजनन की क्रिया करने के सक्षम हैं। ये विशेषीकृत कोशिकाएँ अन्य कोशिकाओं के समूहों के साथ मिलकर एक बड़े बहुकोशीय जीव का गठन करती हैं। दो मुख्य प्रकार के बहुकोशीय जीव जिनका इस प्रक्रिया से गठन हुआ वे हैं हरे साइनोबैक्टीरिया कृत प्रकाश-संश्लेषण समर्थ Eukaryotic कोशिकाओं के समूह जो अंततः बनेंगे पेड़-पौधे, और अन्य समूह जिनसे विकास हुआ ऑक्सीजन आश्रित वायुजीवी Eukaryotic कोशिकाओं का, oxygen consuming aerobic eukaryotic cells, जो अंततः बनेंगे विभिन्न प्रकार के जानवर और जंतु। अगले 150 करोड़ वर्षों में विकास की प्रक्रिया, एवोल्यूशन, कुछ धीरे धीरे आगे बढ़ी और इस दौरान विकसित हुए भिन्न प्रकार के सरल Eukaryotic जीव जैसे फफूंद, फंगस, प्रजीव, प्रोटोजोआ और महासागरों और नदियों में भिन्न प्रकार के प्रोकैरियोटिक जीवाणु। फिर चौवन करोड़ वर्ष पूर्व विकास की गति, रेट ऑफ एवोल्यूशन, में अचानक वृद्धि हुई और महासागरों में नई प्रजातियाँ पनपीं। विकास की गति में हुई इस अचानक वृद्धि को कैम्ब्रियन विस्तार, कैम्ब्रियन एक्सप्लोजन कहते हैं। कैम्ब्रियन विस्तार किन किन कारणों से हुआ यह विवादास्पद है, लेकिन इनमें से कुछ कारण जिन्होंने इस विस्तार में सहयोग दिया वे हैं पृथ्वी के वायुमंडल में बढ़ता ऑक्सीजन संकेंद्रण और पृथ्वी पर फैली बर्फ की चादर और वैश्विक तापमान में भारी बदलाव। कैम्ब्रियन विस्तार के बाद महासागरों में पेड़-पौधे और जानवरों की प्रजातियों की संख्या में कई गुणा वृद्धि हुई और पहले ठोस कवच, हार्ड शेल जीव उत्पन्न हुए। फिर सबसे पहली ठोस कंकाल, हार्ड स्केलेटन मछलियाँ विकसित हुईं। भूमि पिछले लगभग 45 करोड़ वर्षों तक बंजर और उजाड़ थी और इस पर सबसे पहले पौधे शायद तब पनपे जब नदियों में पाई जाने वाली हरी शैवाल, ग्रीन एल्गी में भूमि पर जीवित रहने की विशेषताएँ विकसित हुईं। जैसे पौधों में जड़ें और एक दृढ़ संरचना उभरी, वे भूमि की परिस्थितियों में पनपने के अनुकूल बने और फिर जल्द पौधों की संख्या में बहुत वृद्धि हुई। भूमि पर उपस्थित पौधे फिर भोजन का मुख्य स्रोत बने और अब तक पानी तक सीमित जंतुओं ने धरती पर रहने का प्रयास प्रारंभ किया। जैसे उभयचर, एम्फीबियंस और मछलियों ने भूमि पर रहने का प्रयास किया, वे उत्परिवर्तित, म्यूटेट हो सरीसृप, रेप्टाइल्स और प्रारंभिक स्तनधारी, अर्ली मैमल्स बने।
चौवन करोड़ वर्ष से 25 करोड़ वर्ष पूर्व जब पृथ्वी पर भूमि और महासागरों में पेड़ पौधे और जीव जंतुओं की संख्या बढ़ रही थी, भूवैज्ञानिक समयमान में इस अवधि को पुराजीवी महाकल्प पैलियोजोइक ईरा कहते हैं। जैसे भूमि पर सरीसृपों और पानी में मछलियों में गति और अन्य जंतुओं पर हमला करने की विशिष्टता विकसित हुई, भोजन की ज़रूरत और उत्तरजीविता के लिए प्रतिस्पर्धा की प्रवृत्ति कंपीटिंग इंस्टिंक्ट फॉर सर्वाइवल के परिणाम स्वरूप तीव्र उत्परिवर्तन हुआ। जब भी एक शिकारी जंतु शिकार पकड़ने का एक नया तरीका ईजाद करता, शिकार भी जल्द शिकारी की नई चाल को मात देने के नवीन तरीके ढूंढ लेता। पुराजीवी महाकल्प के समाप्त होने तक दांत, गति, शक्ति और आकार उत्तरजीविता के नए मंत्र बन गए और इस हथियारों की होड़ आर्म्स रेस ने प्राकृतिक चयन की प्रक्रिया को उकसा उसकी दो उत्कृष्ट कृतियों की रचना की, महासागरों में घातक हांगर शार्क्स और भूमि पर प्रख्यात भीमसरट डायनासोर्स। अगले 20 करोड़ सालों तक डायनासोर, जिसका यूनानी भाषा में अर्थ है भयंकर छिपकली, का अधिकतर धरती पर प्रभुत्व रहा। वैसे भीमसरट का संस्कृत में अर्थ भी भयानक छिपकली ही है। इस भूवैज्ञानिक समयमान को मध्यजीवी महाकल्प मीजोजोइक ईरा कहते हैं और इसमें आते हैं जुरासिक, ट्रायासिक और क्रिटेशियस कल्प। जुरासिक और ट्रायासिक कल्प काल्पनिक विज्ञान की कहानियों में बहुत प्रचलित हैं। भीमसरट की कुछ प्रजातियों में शिकार करने के नए तरीके ईजाद करने के लिए पंख विकसित हुए, जिनको इस्तेमाल कर वो पहले रपटने लगे, स्टार्टेड ग्लाइडिंग, और अंततः उड़ने लगे। यह उड़ान सक्षम भीमसरट आज जो हम चिड़ियाएँ देखते हैं उनके सबसे पहले पूर्वज हैं। जबकि भीमसरट की कुछ प्रजातियाँ सैकड़ों टन वजन तक विकसित हुईं, अन्य भूमिगत सरीसृप और स्तनधारी जंतुओं को कम मौका मिला इस बड़े आकार तक विकसित होने का, और वे जीवित रहने के लिए निर्भर रहे पेड़ों पर या भूमि को खोद भोजन ढूंढकर या शवों को खाकर। परंतु इन प्रजातियों में भी विकास की प्रक्रिया जारी रही और साढ़े आठ करोड़ वर्ष पूर्व सबसे पहले आद्य नरवानर प्रोटोप्राइमेट्स नजर आने लगे थे। उन्हें नहीं पता था, परंतु उनका भाग्य पलटने वाला था। लगभग 6.6 करोड़ वर्ष पूर्व पृथ्वी पर एक ऐसी भयंकर घटना घटी जिसने भीमसरट और साथ साथ 75% अन्य सभी प्रजातियों का सामूहिक विलोपन, मास एक्सटिंक्शन कर दिया। हम ऐसा मानते हैं कि पृथ्वी पर एक बड़े उल्का मीटियोराइट के गिरने की वजह से पृथ्वी पर एक भयानक जलवायु परिवर्तन हुआ और लगभग 30-40 लाख वर्षों बाद जब पृथ्वी पर जीवन पुनः पनपा, पक्षी रूपी भीमसरट के अलावा भीमसरट की अन्य सभी प्रजातियाँ विलुप्त हो चुकी थीं। और अब नरवानरों प्राइमेट्स का सुनहरा समय शुरू होने वाला था।